छोटे मोटे घर के काम तो हमारे रोज़ ही चलते रहते हैं और घर को सजाने के लिए हम हर बार चीज़ें खरीदते भी नहीं हैं। तो क्यों ना कुछ आज ऐसे चार नो कॉस्ट DIY organizers और साथ साथ होम डेकोर के कुछ ऐसी चीज़ें बनाएं जिनसे हमारे पैसे भी सेव हो जाएं और हमारा घर भी सज जाए और organize भी हो जाए। क्या कहते हो, शुरू करें आगे वीडियो? किचन स्टोरेज में किचन के डब्बे रीफिल करना, ग्रोसरी वापसी रीफिल करना सबसे ज़्यादा सेटिस्फाइंग काम लगता है। लगता है कि किचन कितनी अच्छी लग रही है और फुलफिल्ड है। ये सब कुछ छोटी छोटी चीज़ें अगर हम अपने daily routine में, होम रूटीन, क्लीनिंग रूटीन में अगर ये सब चीज़ें इनकॉर्पोरेट कर लेते हैं, हमारे रोज़ के घर के काम बहुत आसान हो जाते हैं। ज़रूरी नहीं है कि हमें हफ्ते में या महीने में एक दिन निकालना है जब हम अपने किचन के डब्बे रीफ़िल करेंगे। अगर आप ये काम रोज़ की रोज़ एक दो डब्बों से भी शुरू करते हैं, आपका काम बहुत ज़्यादा ईजी हो जाएगा अगर आप इसको अपने daily routine में डालते हैं। आज के जो चार Genius Home Hacks हैं जिनसे हम DIY no cost organizer बनाने वाले हैं, वो रिलेटेड है हमारे परफ्यूम बॉटल से, सीडी के केसेस से, जो स्टोरेज केसेस होते हैं। चलो आगे आगे और वीडियो में बताती हूँ। नमस्कार दोस्तों, मैं रति स्वागत करती हूँ आपका Home Tweak चैनल पे। आज गरम गरम चाय की चुस्की के साथ और नाश्ते के साथ आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। अगर ये वाले होम ट्वीक्स, home hacks आपको अच्छे लगे तो चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। हमारे घर में बहुत ऐसी चीज़ें होती हैं यार जो बहुत पुरानी होती हैं, समझ नहीं आता उनका क्या करें, ऊपर लॉफ्ट में ही पड़ी रह जाती हैं और जब हम सफाई और decluttering कर रहे होते हैं उस टाइम वो चीज़ें बाहर निकल के आती हैं। जैसे कि भाई ये सीडी केस, सीडीज़ मैं अभी आपको बता नहीं सकती मेरे घर में से कितनी सारी निकली हैं, कभी किसी वीडियो में शेयर करूंगी कितनी सीडीज़ निकली हैं। अब आप अगर ये वाला फोल्डर देखो, ये एक डॉक्यूमेंट फोल्डर बहुत अच्छे से दिख रहा है और इसकी क्वालिटी भी अमेजिंग है, लेदर का है ये और इसको फेंकने का बनता नहीं है because बहुत एक्सपेंसिव था। तो इसमें जो ये सीडी स्टोर करने की लीव्स हैं उसको सिंपली मैंने कट कर दिया है, बहुत टाइम से मेरे घर पर पड़ा था, ये सारी लीव्स मैंने कट कर दिया। आप इनका भी कुछ ऑर्गेनाइजर बना सकते हो बट मुझे नहीं करना था, मेरे को सिर्फ ये चाहिए था फोल्डर जिसमें कि मैं अपने डॉक्यूमेंट्स, हाँ ये जो आप सारा खलेरा देख रहे हो ये शिफ्टिंग का है, इसमें मैं अपने डॉक्यूमेंट स्टोर कर पाऊँ, जैसे कि हो गया हमारे चेकबुक्स हो गए, आधार कार्ड हो गया, या फिर ड्राइविंग लाइसेंस, या फिर फोटोग्राफ्स, कुछ ऐसी चीज़ें हो गई जो हमें स्पेशली एक फोल्डर में ही स्टोर करके रखनी पड़ती हैं। उन चीज़ों के लिए जो सीडी के इस तरीके के एम्प्टी फोल्डर्स होते हैं आप यूज़ कर सकते हैं। लेदर के डॉक्यूमेंट ऑर्गेनाइजर्स बहुत एक्सपेंसिव आते हैं, स्पेशली जिनमें जिप होती है। तो अगर आपके पास इस तरीके के सीडी स्टोरेज फोल्डर्स पड़े हैं तो उनको फेंकना बिल्कुल नहीं, उनको अपने ऑफिशियल डॉक्यूमेंट organization के लिए यूज़ करो।
आपका काम भी हो जाएगा और आपके पैसे भी बच जाएंगे। 1500 से 2000 रुपये तक के ये रेंज करते हैं, उनसे महंगे भी आते हैं। तो बच गए ना आपके पैसे, आपने एक ही बारी स्पेंड किया और उसके आप मल्टीपल यूजेस कर रहे हो। मेरे पास और एक सीडी का स्टोरेज ऑर्गेनाइज़र है जो कि मैं आपके साथ एक वीडियो में और शेयर करूँगी कि उसका मैंने कैसे यूज़ किया। उसका साइज़ इससे छोटा है, तो वो मैं नेक्स्ट वीडियो या आने वाली किसी home hacks की वीडियो में आपके साथ शेयर करूँगी। ये आइडिया आपको कैसा लगा ज़रूर बताना कॉमेंट करके, और अभी तक चैनल नहीं सब्सक्राइब किया तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लो, अपना एक प्यारा सा लाइक भी दे दो और साथ ही साथ Instagram पे फॉलो कर लो। चलिए बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट होम हैक पे। Thank me later for this home hack. साथ में सब्सक्राइब लाइक ज़रूर करना, कमेंट करके बताना अगर ये हेल्पफुल हो। तो जी हुआ क्या, I skipped a heart beat. जो नाश्ता मैंने अभी आपको पहले बताया था उसमें मेल्टेड बटर था, मेल्टेड बटर सोफे पे गिर गया और भाई जब सोफे की अपॉल्स्ट्री पे कुछ गिर जाता है उसको साफ करना नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल होता है, मानते हो या नहीं। और वो भी कोई ऐसी वैसी चीज़ नहीं गिरी, गिरा है तो बटर, एक तेल वाली चीज़ गिरी है जिसके स्टेन्स निकालना नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल हो जाता है। ये चद्दर आपने देखी होगी, हमेशा मेरे सोफे पे होती है, इसको क्रॉस करके जो मेल्टेड बटर था मेरे सोफे पे पहुंच गया और उसने स्टेन डाल दिया। जब ऐसी सिचुएशन आ जाए ना, फटाफट एक्ट ज़रूर करना, वही आपका सोफ़ा बचा सकता है। तो सबसे पहले मैंने पाउडर डाला, आप देख रहे हो कि पाउडर भी जम गया है। आधा घंटा तक मैंने इसको रखा था और उसके बाद मैंने पाउडर झाड़ा है। पाउडर ने बहुत अच्छे से जो बटर था उसको अब्जॉर्ब तो किया है, बट वो बटर का स्टेन मेरे सोफे पे है। बट जो अब मैं आप आगे करने जा रही हूँ उससे मेरे सोफे पे से 100% बटर के स्टेन्स निकल चुके हैं, फैब्रिक पे से निकल चुके हैं। कैसे किया है अब आप वो देखो। तो ये जो बटर आप स्टेन अभी देख रहे हो ये अभी है, बटर जो है मेरे सोफे पे है। नेक्स्ट जो मैंने चीज़ डाली है इस बेकिंग सोडा, बहुत अच्छे से एम्पल अमाउंट, जैसे कि पाउडर डाला हुआ था वैसे ही बेकिंग सोडा भी डाला है और इसको अराउंड मैंने एक घंटे तक रखा है। पूरा अच्छे से कवर किया, आसपास का सारा एरिया, उससे थोड़ा सा और बड़ा एरिया मैंने कवर किया है कि अगर बटर फैल के कहीं और भी जा रहा है तो एटलीस्ट जो बेकिंग सोडा है वो उसको अब्जॉर्ब कर पाए। सेम अब जैसे हमने पाउडर के लिए किया था, बेकिंग सोडा दो घंटे के बाद मैंने रिमूव किया, झाड़ दिया और उसके बाद एक नया लॉट सेम इसी तरीके से बेकिंग सोडा का बिछा दिया था जिसको मैंने रात भर रहने दिया और ये है नेक्स्ट मॉर्निंग। अभी भी आप देख रहे हो कि बटर का स्टेन मेरे सोफे पे है, वो गया नहीं है अच्छे तरीके से। सो अब जो मैं नेक्स्ट ट्रिक करने जा रही हूँ, इस ट्रिक से मेरे सोफे का पूरा का पूरा बटर स्टेन निकल चुका है, बटर भी अब्जॉर्ब हो गया और कोई स्टेन भी नहीं रहा और मुझे इसको वॉश करने की ना पानी से ना सोप से वॉश करने की ज़रूरत पड़ी। पाउडर और बेकिंग सोडा ने बहुत अच्छे से अपना काम किया, बटर अब्जॉर्ब बहुत अच्छे से किया है, पर जो फाइनल स्टेप है वो है Blotting Paper यूज़ करना। इसका लिंक मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। मेकअप के लिए यूज़ होता है बेसिकली, जब पसीना वसीना आ जाता है, ऑयल आ जाता है मुंह पे, तो ब्लोट करने के लिए यूज़ होता है फेस को मेकअप बिना हिलाए। तो इसमें जो ऑयल अब्जॉर्प्शन पावर होती है बहुत अच्छी होती है, छोटी छोटी सी शीट्स होती हैं और ये बस उठा के मैंने।
जहाँ पे भी मक्खन के स्टेन्स थे वहाँ पे मैंने रख दिया था। अराउंड आधा दिन एक दिन तक मैंने उसको रखा और इसी के साथ मैंने एक पेपर टेप जो वाइट कलर वाली होती है वो साथ में लगा दी थी ताकि Blotting Papers निकले नहीं। नेक्स्ट डे जो बटर स्टेन्स थे वो पुफ करके गायब हो गए। तो देखा ये छोटी सी पतली सी दो शीट्स ने मेरा सोफ़ा बचा लिया, साठ हज़ार का सोफ़ा मेरा बचा लिया। साथ ही साथ मेरे अर्बन क्लैप से जो मैं प्रोफेशनल क्लीनर्स बुलाती इसको साफ़ करने के लिए, वो पैसे भी बचा दिए ये सस्ती सी छोटी सी चीज़ ने। अगर आपको ये टाइम सेविंग, टाइम सेविंग तो नहीं, लाइफ सेविंग बोलूँगी कि भाई जान बचा ली इसने ट्रिक ने मेरी। तो अगर ये होम हैक आपको पसंद आया ना, अभी की अभी चैनल सब्सक्राइब करो, लाइक करो और कमेंट करके बताना अगर आपने कभी ऐसी सिचुएशन फेस करी है तो उसमें आपने क्या उपाय निकाला है जिससे कि आपको हंड्रेड परसेंट रिजल्ट मिले हो मेरी तरह। भाई हम सबको भी पता हो कि इमरजेंसी में हमें भी क्या करना है। मैंने कुछ एक ये उपाय निकाला था तो आपके साथ शेयर कर दिया, आप अपने जुगाड़ बताओ। ऐसी परफ्यूम की बॉटल्स हम सभी के घरों में होती हैं, जेंट्स की लेडीज़ की परफ्यूम्स भर भर के होती हैं और ऐसी ट्यूब वाली जो पतली पतली परफ्यूम्स होती है ना, पॉकेट परफ्यूम्स, वो भी हमारे पास होती हैं, बट एम्प्टी बॉटल्स होती हैं, उनको फेंके भी तो कैसे फेंके यार। इतनी सुंदर सुंदर बॉटल्स होती हैं और इतनी महंगी आई होती हैं कि इनको फेंकने का मन ही नहीं करता। ऊपर से कांच की बॉटल्स होती हैं, तो आजकल ग्लास का ट्रेंड कुछ ज़्यादा ही है होम डेकोर सेक्शन में। सो आज हम बनाने वाले हैं नो कॉस्ट होम डेकोर। तो चलो DIY स्टार्ट करते हैं। इसके लिए सबसे पहले जो ये बॉटल के ऊपर की कैप है ना, अपने सारे औजार निकाल के उसको ढीला करके निकाल दो इस तरीके से। और ये जो पतली वाली ट्यूब्स हैं ना, ये आप रीफिल में भी यूज़ कर सकते हो। जैसे इसमें तो गोल गोल चूड़ियाँ बनी हुई हैं, तो इसमें परफ्यूम रीफिल करके ट्रैवल साइज़ में मैं इसको कैरी कर सकती हूँ। बट कुछ परफ्यूम की ऐसी ट्यूब्स होती हैं जो कि ऐसे रीफिलेबल नहीं होती हैं। जैसे कि आप ये दो ट्यूब्स देख रहे हो, इसमें से मिनीसो वाली रीफिलेबल नहीं है, इसका हम कुछ भी नहीं कर सकते, बट जो मसाबा बाय नायका वाली है वो रीफिलेबल है। तो जो रीफिलेबल है उसको अलग कर दूंगी और जो दूसरी पॉकेट परफ्यूम वाली बॉटल है मिनीसो वाली, उसका हम DIY बनाएंगे, जो कि मैंने ऑलरेडी Instagram पे शेयर किया हुआ है, वहाँ पे जाके चेक कर लेना, बहुत ही क्यूट DIY है। अब ये जो खाली बॉटल हमने परफ्यूम की सारी खोल खाल के रख दी थी, इसमें मैंने पानी भर के इसको टीवी यूनिट पर रख दिया है और इसमें मैंने लगा दिया है मनी प्लांट, जो कि बहुत अच्छे से ग्रो होगा और हमारा DIY no cost planter ready है। इन बॉटल्स को आप यूज़ कर सकते हो अपने प्लांट प्रोपगेशन के लिए। कोई भी छोटी-छोटी सी कटिंग्स इनमें लगा दो और जब उनमें रूट्स ग्रो हो जाएं तो आप उनको सॉइल में लगा दो, बहुत अच्छे से काम करेंगी, जो कि बहुत सुंदर लगता है देखने में। साथ ही में इसी में से कुछ कुछ परफ्यूम भी बाहर आती रहती है, जो कि हमारी रेजिड्यूअल परफ्यूम थोड़ी बॉटल में बच गई होती है, उसकी हल्की हल्की सी सेंट भी आती रहती है और इसमें प्लांट बिल्कुल भी ख़राब नहीं होता। आप वीक में फिर से इसमें पानी चेंज कर सकते हो, आपका प्लांट बहुत अच्छे से ग्रो होगा और जिस भी स्पेस में उसको रखोगे वो उसको ब्राइटन अप ही कर देगा, बिकॉज परफ्यूम की बॉटल ना बड़ी सुंदर सुंदर टाइप की होती हैं। और अगर अपने तांबे और पीतल के बर्तन बिना घिसे चमकाने हैं तो आई बटन में एक और वीडियो है, वो चेक कर लेना। ये जो आप छोटी छोटी बॉटल्स देख रहे हो, ये फेस सीरम की बॉटल है।
किचन का मेकओवर और ऑर्गेनाइजेशन वीडियो चेक नहीं किया, उसमें चेक करना बहुत ही क्यूट नो कॉस्ट DIYs उसमें भी शेयर किए हुए हैं, लिंक आई बटन में होगा। सर्दियां तो ख़त्म हो गई, बट वैसलीन की एम्प्टी बॉटल्स हमारे पास बहुत निकलती हैं, डब्बे ही निकलते हैं और इस तरीके के फाइबर बैग्स भी हमारे पास आते ही रहते हैं, चाहे ग्रोसरी में हो या ऑनलाइन डिलीवरी में हो, मिलते ही रहते हैं। तो आज इनका हम कुछ करने वाले हैं जो कि हमारे ही काम आने वाला है और इससे आपके पैसे बचने वाले हैं। सबसे पहले इसको फोल्ड करके हमने कट कर लेना है। जिस भी तरीके से आप इसको कट कर पा रहे हो, जितनी इंटेंसिटी में कट कर पा रहे हो उतने ही फोल्ड्स करना। मैं इसके छोटे छोटे से पीसेस अलग कर लूँगी, जिस तरीके से आप वीडियो में देख पा रहे हैं। आपने नोट किया होगा कुछ पीसेस मैंने बड़े काटे हैं और कुछ पीसेस मैंने छोटे काटे हैं, तो मल्टीपल साइजेस के पीसेस मैंने अपने पास रखे हैं। वैसलीन की डब्बी पे से इसका लेबल हटा के मैंने एक लेबल बना के इस पर लगा दिया वाइप्स करके, सो that मुझे पता चले कि इसमें वाइप्स पड़े हैं। ये वही लेबल्स हैं जो आपने मेरी बहुत सारी home hacks की वीडियो में देखा है, जो मैंने किचन में यूज़ किए हैं, सेम वही लेबल्स हैं। ये बहुत सारे लेबल्स एक साथ आते हैं तो एक साथ यूज़ करना पॉसिबल नहीं है और डिश वॉशर वॉशेबल भी हैं, निकलते नहीं हैं। इवन आप जो इस पर लिख देते हो वो भी नहीं निकलता है डिश वॉशर में, सो डिश वॉशर सेफ है। तो जी हमारा वाइप्स का डब्बा रेडी हो गया है। इसमें मैं ले आई हूँ यहाँ पे अपना नेल पॉलिश रिमूवर। नेल्स की हालत देख रहे हो, घर शिफ्टिंग में इस तरीके की नेल्स की हालत हो जाती है। मैंने जब जब कॉटन यूज़ किया है नेल पेंट रिमूव करने के लिए तो मेरे नेल्स भी चिप करते हैं, ब्रिटल हो जाते हैं और चिप करने लग जाते हैं। बट जब से मैंने ये वाले वाइप्स यूज़ करना शुरू किए हैं, एक तो मैं इनको रख रही हूँ नेल पे, मैं प्रेस नहीं कर रही हूँ, फटाक से एकदम से नेल पॉलिश निकल जाती है, रब करने की भी ज़रूरत नहीं पड़ती है, जैसे कि हमें कॉटन को रब करने की ज़रूरत पड़ती है। तो आपके कॉटन रोल्स के पैसे बचते हैं और ये बहुत जल्दी काम करता है, ज़्यादा नेल पॉलिश रिमूवर अपने अंदर अब्जॉर्ब भी नहीं करता है और ज़रा सा आप दो सेकंड भी अपने नेल पर रख लोगे ना, आपका नेल पेंट फटाक से हट जाएगा, आपको बिल्कुल भी रबिंग की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अब यार प्लास्टिक की जगह इन फाइबर बैग्स ने तो ले ही लिया, तो फाइबर बैग्स हमारे घर पे आने ही हैं। कुछ कुछ पेपर बैग्स भी आते हैं जिनका मैंने ऑलरेडी आपको नो कॉस्ट ऑर्गेनाइजर्स बनाने बताए हैं बहुत सारी वीडियोस में। तो इस तरीके के जो फाइबर बैग्स हैं आप इस तरीके से यूज़ कर सकते हो, जैसे एक एक नेल पे आपने एक एक स्ट्रिप रख दी और सेकंड्स लगते हैं यार जस्ट नेल पॉलिश रिमूव होने में। एक बारी ट्राई करके देखना और फिर मुझे कमेंट में बताना। जो बचा हुआ नेल पॉलिश रिमूवर था, मैंने इस बॉटल के ऊपर से जो इसके लेबल की गम होती है वो उतारने के लिए यूज़ किया। कभी आपको लेबल की गम निकालनी हो ना, नेल पॉलिश रिमूवर से निकालना बहुत ईजिली निकल जाएगा। और ये हमारे दो वाइप्स यूज़ हो गए, अब हम इनको फेंक सकते हैं, जिसमें हमारे पैसे भी नहीं लगे, नो कॉस्ट था। सो माई पावर हाउसेज, आपको आज का no cost DIY Home organization और होम डेकोर पे ये वीडियो कैसा लगा जिसमें मैंने आपके साथ चार होम हैक शेयर किए हैं। अगर अच्छा लगा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करते जाना, वीडियो को लाइक करना, कमेंट करके बताना कौन सा होम हैक आपको सबसे अच्छा लगा। और हाँ, बटर वाला होम हैक अगर आपने ट्राई किया हुआ है या कोई और ऑल्टरनेट है तो वो भी मुझे बताना। Instagram पे फॉलो कर लो, प्यारा सा लाइक वीडियो को करना, सब्सक्राइब करना मत भूलना। मिलती हूँ अपनी अगली वीडियो में, अपना बहुत सारा ख्याल रखना।